दामाद और जीजा बनाने में व्यस्त थे तो उनके साथ कैसे उनके खिलाफ लिखेंगे? अगर जीजा और दामाद बनाओगे तो उसके खिलाफ आप लिख सकते हो, नहीं ना? तो इसलिए वो जीजा दामाद थे, इसलिए उनके खिलाफ एक शब्द नहीं लिखे। और जो यहाँ के मूल निवासी थे, इनको ये लोग अनपढ़ बना के रखे थे गुलाम रखने के लिए, जिसकी वजह से इनके ऊपर कुछ भी लिख सकते थे, क्योंकि इनके वाला बोलने वाला नहीं था। वो तो पढ़े लिखे थे ना, तभी नहीं आके शासक किए और शासन करते रहे और इनके ऊपर जो चाहे वो करते रहे और ये लोग राजी खुशी से भी वो एक्सेप्ट भी कर लेते थे। हाँ, रोटी बेटी का रास्ता था। और सराय जितने बनाए हैं, जैसे कि देखिए अभी लाडू सराय, कटवरिया सराय, बेर सराय, सराय इसलिए बनाए थे कि यही लोग उन मुगलों और अंग्रेज़ों को अपनी बेटी बहन देते थे, सराय में जाती थी और वहाँ सूरा सुंदरी चलता था और वहाँ से अंग्रेज़ों से या मुगलों से पैसा लेके उनकी लड़कियाँ आती थी तो इनका धंधा चलता था। तो वो तो जीजा बहनोई को तो खिलाफ लिखेंगे नहीं, लिखेंगे गरीब के प्रति। गरीब कौन था? यहाँ के मूल निवासी। वो गरीब वो क्यों थे? अनपढ़ के चलते। अनपढ़ के चलते जब वो गरीब थे तो जब ये शिक्षा जब प्राप्त करने लगे धीरे धीरे, तब पता लगने लगा कि इनकी गीता, रामायण और महाभारत क्या है। तब इसके ऊपर आदमी क्लेम करने लगा कि ये गलत है, ये चीज़ नहीं होना चाहिए, ये टोटली ब्राह्मण बिजनेस के लिए, ब्राह्मणवाद और ब्राह्मण धर्म के लिए के ये सारे बनाया गया है, समाज के लिए नहीं बनाया गया। कोई भी धर्म, चाहे मुस्लिम है, किसी किसी जात के खिलाफ नहीं है, ईसाई का देखो किसी के खिलाफ नहीं है, किसी उनमें भी बहुत से जातियां हैं, मुसलमानों में भी बहुत सी जातियां हैं, लेकिन hindu ग्रंथ में ही क्यों तमाम जातियां तैयार होकर के और छोटी जातियों के खिलाफ सारी चीज़ अनर्गल बातें लिखे? सिर्फ इसलिए कि इनके अंदर में डर पैदा करके इनसे गुलामी कराते रहो, ये गुलाम बने रहें। रामचरित मानस जो है, रामचरित मानस बनाम ब्राह्मण चरित्र मानस है। रामचरित मानस जो है ब्राह्मण चरित्र मानस है। और ब्राह्मण चरित मानस को तुलसी ने राम के दरबार में बैठ करके, उनका दरबारी था, उनके गुणगान में ये ने ब्राह्मणों का कैसे बचाव हो इस विषय पे उसने लिख दिया। कान पे धागा, बहुजनों का गला काटा काटा काटा। ये मनुस्मृति लिख करके, गीता लिख करके, रामायण लिख करके भारत के बहुजनों को गुमराह करके और आडंबर के तरफ झोंक दिए। इसलिए झोंके कि इनको पढ़ने के लिए अधिकार नहीं था। जो कहते थे उसी को वो सत्य मान लेते थे, उसी पे बेचारे चलते थे।
तो अपने नाम बीबी को न लेकर के सारी शूद्र के नाम से जोड़ दिए। क्षुद्रता तो वो कर दी थी कि इनके चोरी चोरी वो चली कहीं और जाती थी। ब्राह्मणों का ऋग वेद उठा के पढ़ें, ब्राह्मणों का वेद उठा के पढ़ें कि ये लोगों का क्या स्थिति है और कैसे हैं। आज भी ब्राह्मण ब्राह्मण नहीं है। ब्राह्मण के घर में कोई बच्चा पैदा होता है, जब तक उसका उपनयन संस्कार नहीं होता तब तक वो ब्राह्मण नहीं कहलाता है, तब तक वो अछूत में रहता है। इसलिए ये बनावटी चीज़ें हैं, काल्पनिक चीज़ बनाई गई है सिर्फ धंधा के लिए। इसको हमारे 90% बहुजनों को समझना होगा। जो चंद्रशेखर मंत्री बिहार के कहे हुए बिल्कुल सत्य परसेंट सही कहे हैं और उनका पूरे भारत के बहुजनों को सपोर्ट करके
जो लिखा है तुलसीदास ने, चाहे रामचरितमानस हो या रामायण हो या और सुंदरकांड हो, जितने भी ग्रंथ हैं इनके, उनमें दलितों के खिलाफ लिखा है, शूद्रों के खिलाफ लिखा है, महिलाओं के खिलाफ लिखा है। क्या इनको पता नहीं था कि शूद्र भविष्य में कभी पढ़ेंगे तो इनका बुराई करेंगे?
वो उनको पता था, उनको नहीं पता था। वो ये जानते थे कि हमारी ये परंपरा जो है ये सदा चलती रहेगी, इसलिए ये सारी लिखते रहे, उनको नहीं पता था। और शूद्र ही इनके खिलाफ 5000 वर्षों से लड़ाई लड़ रहा है कि ये हमारा, हमारा देश हमारा है, तुम एक विदेशी हो, घुसपैठी, चोर, लुचे, लफंगे, बदमाश है, ऐसी हो। आज तक उठा के देखिए इतिहास, उनके सय में ये सारी चीज़ें लिखा। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि जब सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया कि ये रामायण काल्पनिक है और हिंदू धर्म नाम कोई धर्म नहीं है, हिंदू धर्म, हिंदू शब्द एक गाली शब्द है, तो फिर हिंदू हिंदू चिल्ला क्यों रहे हो भाई?
लेकिन हरिबोध जी, मंदिर तोड़े मुसलमानों ने, विदेशी आक्रांताओं ने, उनके खिलाफ तुलसीदास ने एक शब्द नहीं लिखा।
नहीं, वो क्यों बोलेगा भाई? वो इसलिए नहीं बोलेगा, मंदिर तोड़ा, मंदिर अंग्रेजों ने क्यों तोड़ा या मुगलों ने क्यों तोड़ा, इस जरिए को जाओ। पहले ये व्यवस्था क्या थी, पूरे भारत बुद्धिज्म थी, पूरे भारत में जितने मंदिर ब्राह्मणों की ये सारे बौद्ध के स्थलों पे बना हुआ है। तो अगर अंग्रेजों ने या मुगलों ने कोई इनकी मंदिर नहीं तोड़ा, इनका अत्याचार जो करते थे उस अत्याचार को रोकने के लिए उन लोगों ने तोड़ा। ये जितना मंदिरों में दासी प्रथा, इसलिए उन लोगों ने तोड़ा कि इंसान के साथ इंसान जैसे रहो, वो भी इंसान है। और उस बात को बहुत बढ़िया तरीका से शिक्षा मंत्री बिहार के कहे हुए हैं। बात ऐसा है कि इनकी जलन हो रही है कि मेरी ब्राह्मण धंधा में ये चोट पहुंचा रहे हैं, धर्म नहीं है यहाँ, इनका धंधा पे चोट पहुंच रहा है, इसलिए इनको दर्द हो रहा है। आपका ही अगर धंधा कोई छीनेगा तो आपको चोट पहुंचेगा। तो इनका जो धंधा है ना धर्म के नाम पे, इन पे चोट पहुंच रहा है ये सब कहने पे, इनके पेट में मरोड़ आ रहा है। तो ये मरोड़ को उगट रहे हैं आस्था और धर्म के नाम पे। क्या आस्था होती है? क्या इन्हीं का आस्था है, बाकी कौम का आस्था नहीं है, किसी और धर्म वालों का आस्था नहीं है, मुसलमानों का आस्था नहीं है कि तुम आज मंदिर में, मस्जिद में मंदिर खोज रहे हो और तुम्हारे मंदिर में बुद्ध है उसको नहीं खोज रहे हो। अनर्गल तुम अयोध्या में मंदिर बना दिए, जबकि वो साकेत था, बुद्ध विहार केंद्र बिंदु था, और आज यहाँ काल्पनिक मंदिर बन रही है वो राम, उसके इसलिए नहीं जिक्र करते हैं कि अगर करेंगे तो शूद्र जग जाएंगे। एकलव्य का अंगूठा काट, शंभू का नहीं करते हैं, बर्बरी का नहीं करते हैं।
शंभू का नहीं करते हैं।
क्यों नहीं करते हैं कि अगर ये सब चीज़ों को जिक्र करेंगे तो ये जाग जाएंगे। इनको गुमराह करके सिर्फ ब्राह्मणवाद को ही बताओ कि ब्राह्मण उत्तम है सारे, भले उनके चुत्तड़ में टट्टी लगे रहे लेकिन वो उत्तम है। और एक शूद्र बहुत बड़ा विद्वान है, वो वो शूद्र है, क्योंकि भारत पूरे विश्व में ambedkar के बराबर कोई पढ़ा लिखा नहीं था, लेकिन इसको शूद्र शूद्र कह करके शूद्र ही रखा। अनशन नहीं किया होता तो क्रिमिनल वार्ड नहीं गया होता तो संविधान लागू होने के बाद में ब्राह्मण व्यवस्था खत्म हो गई होती। वो अनपढ़ गंवार लोग जो है मानसिक गुलाम, मैं बोला ना, मानसिक जो गुलाम है वही पढ़ेगा। जो मानसिक गुलामी से हट गया है, शिक्षा ले लेने से विद्वान नहीं हुए, तुम्हारे अंदर में अच्छी चीज़ सोचने से विद्वान होते हो। एक अनपढ़ भी है, अगर उसके अंदर दिमाग में अच्छी चीज़ की सोच है वो विद्वान है। एक बहुत बड़ा विद्वान है, अगर उसके दिमाग में अच्छी चीज़ की सोच नहीं है तो वो किताब पढ़ने से विद्वान नहीं हुआ, वो मानसिक गुलाम हुआ। वो मानसिक गुलाम है, ब्राह्मणों का सबसे बड़े गुलाम है और देश का सबसे बड़ा देशद्रोही है। हाँ, उनका हम धन्यवाद देते हैं कि कम से कम लेट लेट जागे, लेकिन जागे तो सही। इस चीज़ को यहीं पर ख़त्म मत करें, ये चीज़ को पूरे भारत में आंदोलन छेड़ें। अभी तो सौ सौ साल पूरा हो रहा है, सौ साल मान लो, या उन्नीस सौ उन्नीस चालीस बीस से यही सौ सौ साल हो रहा है। जब अंग्रेजों ने जनगणना शुरू किया तो ब्राह्मणों में डर पैदा हुआ कि ब्राह्मण धर्म और ब्राह्मण खत्म हो जाएंगे भारत से। तो बाल गंगाधर तिलक ने hindu शब्द का यूज किया और हिंदू महासभा शुरू किया ब्राह्मण धर्म बचाने के लिए। इसीलिए सुभाष चंद्र बोस उन्नीस सौ उनतालीस में कलकत्ता में एक सम्मेलन में कहा था कि हम लोग आज़ादी देश के लिए लड़ रहे हैं, लेकिन भारत के अंदर में साधु संत पाखंडी अगर जाएंगे तो देश का विनाश कर देंगे। अब श्यामा प्रसाद मुखर्जी एक प्रोफेसर थे, देखे कि तो ब्राह्मणों पे चोट कर दिया, तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी कलकत्ता हाई कोर्ट में सुभाष चंद्र बोस पे देशद्रोह का मुकदमा पेश कर देते हैं। अब उनको ऐलान हो गया, गांधी गुट कह दिया कि जिंदा अनुमुर्दा इसको पकड़ो। अब गांधी तो सुभाष चंद्र बोस कहा कि भैया अब तो हमारा एक विकल्प रह गया, या तो इनके आगे सिलेंडर कर दें या तो भाई अपने आप को खत्म कर दें। तो गुमनाम से वो बेचारा खत्म हो गया।
तो ये हालत है कि जो सच कहा, देखो ambedkar सच कहा रहा, उसका पुतला जलाए, ज्योतिबा फूला इनके सच कहा, उसका पुतला जलाया गया, हमारे भाई ने उनका कहा, उनका ज्योतिबा फूले की बीबी शिक्षा एजुकेशन दिया। अब यह दिमाग लगाइए कि 1950 से पहले किसी नारी को पढ़ने का अधिकार नहीं था, आदमी के सामने बैठने का भी अधिकार नहीं था। बाबा साहब ने hindu कोड बिल ला करके महिलाओं को बराबर अधिकार दिया। आज वही महिला ambedkar का नाम लेने से घृणा करती हैं, जिसके बदौलत आज अपने पति के साथ बैठ रही हैं, शिक्षा पा रही हैं, नेता बन रहे हैं, मंत्री बन रही हैं, और आज वही ambedkar का नाम से घृणा कर रही हैं, ब्राह्मणवाद के ऊपर बढ़ावा दे रही हैं। तो इससे बड़ा मानसिक गुलाम कौन हो सकता है?